हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? होप करती हूँ आप सब बहुत ही बढ़िया होंगे। लेकर आ गई हूँ आज भी बहुत ही अमेजिंग से useful tips and tricks, जिन्हें अपनाकर आप अपने घर और किचन के डेली के कामों को बहुत ही आसान कर पाएँगे।
तो काम तो हम डेली करते हैं, लेकिन उन्हीं कामों को कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स से करा जाए तो काम बहुत ही आसानी से हो जाता है, जल्दी हो जाता है और हमारे ढेरों पैसों की भी बचत होती है। तो दोस्तों, आज की टिप्स एंड ट्रिक्स अच्छी लगे तो वीडियो को ज़रूर लाइक शेयर कर लेना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो पहला टिप है यहाँ पर एप्पल को लेकर। तो एप्पल तो ये देखिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो बच्चों को सुबह सुबह हम कट करके दें या फिर हम बच्चों को लंच में पैक करके दें। तो जब भी हम देखिए एप्पल को कट करते हैं ना, तो एप्पल के जो ये बीज है ना, वो देखिए नहीं निकलते हैं आसानी से। ये देखिए आपको करना क्या है, एप्पल को कुछ इस तरीके से गोल गोल कट करना है। तो इसका जो बीज वाला पोर्शन है आपको किस तरीके से निकालना है, बहुत ही आसानी से निकल जाएगा। और इस तरीके से आप कट करके बच्चों को देंगे ना अलग डिजाइन में, तो बहुत ही अच्छे से खाएंगे। तो जल्दी से बच्चे एप्पल खाते नहीं है ना, तो आपको क्या लेना है, घर में पड़ी ये देखिए कोई सी भी बोतल की ढक्कन, और ढक्कन से ये देखिए हम यहाँ पर ये देखिए एप्पल के बीज को निकाल देंगे। ज़रा सा पुश करेंगे, ये बहुत ही आसानी से निकल जाता है, तो आप देख ही सकते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पर दबाएंगे तो ये देखिए बीज वाला जो हार्ड पोर्शन है होता है ना, तो ये बहुत ही आसानी से निकल जाता है। ये देखिए, तो छोटी सी टिप है, बहुत ही बढ़िया है। और इस तरीके से डिजाइन से कटे हुए एप्पल
बच्चे भी दौड़ कर खाएंगे। तो ये देखिए कितने आसानी से ये देखिए जो इसके एप्पल के बीज हैं निकल जाते हैं एक ढक्कन की सहायता से। ये देखिए सारे निकाल लिए हैं। और ये देखिए जो हार्ड वाला पार्ट होता है ना, ये देखिए बहुत ही आसानी से निकल जाता है। तो I hope ये देखिए एप्पल के जो बीज है निकालने की जो ट्रिक है आपको अच्छी लगी हो। तो ये वाला पोर्शन हटा देंगे। ये देखिए यहाँ पर ये देखिए बहुत ही बढ़िया से कट गए हैं। आप इस एप्पल को आप चाहे बच्चे के लंच बॉक्स में रखिए या सुबह सुबह बच्चों को दीजिए, बहुत ही अच्छे से खाएंगे बच्चे। तो ये देखिए रिंग जैसी लगती है ना, तो देखने में भी अच्छी लगती है और बच्चे बहुत ही फटाफट खा लेंगे। तो चलते हैं अपनी नेक्स्ट टिप की ओर। तो नेक्स्ट टिप है यहाँ पर ये देखिए घर में पड़े ये खाली पेन और उनकी कैप को लेकर। तो कभी-कभी क्या होता है, कभी पेन गुम हो जाता है या फिर ये देखिए पेन का ढक्कन ही नहीं होता है। तो हम आज ढक्कन का भी यूज बहुत ही बढ़िया बताएंगे आप कहाँ कहाँ कर पाएंगे। तो घर में ये देखिए ढक्कन पड़े ही रहते हैं, स्केच वगैरह के ढक्कन हो कुछ भी हो, जैसे हल्की सी चलने लगती है तो बच्चे उससे कलर नहीं करते हैं। और ये देखिए जो खाली पेन है घर में पड़े ही रहते हैं। तो आज मैं ढक्कन का आपका इसका यूज करके बताऊंगी, बहुत ही बढ़िया यूज है।
तो यहाँ पर ये देखिए चार से पाँच ढक्कन है, इनका मैं यूज करना आपको बताऊंगी। तो आपके घर में ये देखिए इस तरीके से पड़े ही होंगे। तो यहाँ पर ले लिए हैं मैंने ढक्कन। और ये देखिए घर में ये देखिए जब भी हम पैकेट को खोलते हैं, कोई सा भी हो, जैसे किचन में माइक्रोनी का है या पोहे का है या फिर किसी का भी है, इस तरीके से फाड़ देते हैं और ऐसे ही रख देंगे तो ये सीम जाते हैं या फिर इसमें कीड़े वगैरह पड़ जाते हैं। तो इसको इस तरीके से देखिए हमें मोड़ देना है, ये देखिए इस तरीके से। अब इसके लिए कोई भी चीज़ हमें चाहिए, हमें ख़रीदेंगे या फिर कुछ, तो ये देखिए इस तरीके से कर देंगे। और जो हमने पैन का ढक्कन लिया है ना, उसी से आज हम इसको कवर करेंगे, मतलब इसको हम लगाएंगे। इसमें इस तरीके से लगा देंगे तो ये देखिए बढ़िया से लॉक हो जाएगा, इसमें कोई एयर वगैरह नहीं जाएगी और तो ये सीमेंगे भी नहीं और इसमें कीड़े वगैरह नहीं पड़ेंगे और आराम से कम जगह में, कम स्पेस में ये पैकेट रख जाएगा। ये देखिए कितना अच्छा, ये देखिए यहाँ पर ये देखिए पैन के ढक्कन का यूज हो गया है। ये देखिए अच्छा भी लग रहा है और इसका यूज हो गया है। तो घर में कबाड़ सी चीज़ों का देखिए कितना बढ़िया जुगाड़ करके हम ये देखिए कामों को कर सकते हैं। I hope ये वाली टिप आपको अच्छी लगी हो तो इसको फॉलो आप ज़रूर करिएगा। तो नेक्स्ट टिप है यहाँ पर ये देखिए किताब को लेकर। ये देखिए जब भी बच्चे ये देखिए काम करते हैं ना, अपना होमवर्क स्कूल से आते हैं, मैथ का काम करें या फिर कोई भी बुक वगैरह जैसे वो पढ़ रहे हैं, तो क्या होता है ना, इसके पेज है ना उड़ते हैं जब कूलर के सामने पड़ते हैं या फिर तेज़ पंखा चल रहा है ना, तो ये देखिए बार-बार इस तरीके से उड़ने लगता है। तो मैं आपको यहाँ पर दिखा रही हूँ। तो बच्चे तो क्या करते हैं, या फिर इस पे बॉक्स रख लेते हैं या कोई ऐसी चीज़ रख लेते हैं तो बार-बार उठाना पड़ता है। तो आपको करना कुछ नहीं है, जो देखिए पेन के ढक्कन पड़े हैं ना, इस तरीके से आपको ये देखिए लगा देना है किताब पर। ये देखिए इस तरीके से लगा कर दे देंगे बच्चों को, तो बच्चे आराम से ध्यान लगाकर पढ़ पाएंगे। तो बहुत ही बढ़िया यूज हो जाता है इन ढक्कनों का। तो तीसरा ये देखिए टिप है यहाँ पर कपड़ों को लेकर। तो कपड़े सूखते हैं ना छत पे सुखाने जाते हैं तो हवा तेज़ी से चलती है, कपड़े सारे उड़ उड़ कर इधर उधर गिरते हैं। जब हमारी जो चिमटियाँ हैं ना, क्लॉथ पिन है ना, कम पड़ जाती हैं, तो उसकी जगह आप क्या कर सकते हैं, उसकी जगह आप लगा सकते हैं यहाँ पर पेन के ढक्कन। ये देखिए ये घर में वेस्ट ही पड़े थे, इनका कितना बढ़िया यूज कर लेंगे हम घर में। तो कबाड़ सी चीज़ों का जुगाड़ करके हम कितने आसानी से घर के कामों में इनका यूज कर पाएंगे। ये देखिए इस तरीके से लगा देंगे कपड़ों में, बिल्कुल नहीं हटती हैं। बेकार पड़े देखिए पेन के ढक्कनों का बहुत ही बढ़िया यूज कर सकते हैं। I hope ये वाला टिप आपको अच्छा लगा हो तो अच्छा लगा हो तो ज़रूर वीडियो को लाइक कर लेना। तो अगली टिप है यहाँ पर कोलगेट को लेकर। ये देखिए, तो इसका यूज़ तो हम सब सुबह सुबह अपने दांत मांजने में करते हैं, लेकिन आज हम बहुत ही बढ़िया इसका हम यूज करेंगे। तो हमने यहाँ पर ले ली है कॉटन की, ये देखिए बनियान, जो जेंट्स की बनियान होती है ना, फट जाती, बेकार हो जाती, इसको आप धुल कर रख लीजिए, इस तरीके से पट्टियाँ काट के रख सकते हैं। तो मैंने बस छोटा सा टुकड़ा काट लिया है और ये देखिए इसको इस तरीके से फोल्ड कर लिया है, इसमें लगा लिया है हमने कोलगेट। और कोलगेट लगाने के बाद इसको देखिए अच्छे से कपड़े पर अप्लाई कर दिया है। तो इससे हम करने वाले हैं अपने घर के ये देखिए स्विच बोर्ड को क्लीन। तो ये देखिए इसको हम पूरे बोर्ड पर अप्लाई करके साफ करेंगे। तो कितना भी गंदा आपका बोर्ड हो गया है, इसमें दाग धब्बे लग गए हैं काले। ये देखिए इस तरीके से आप कोलगेट लगा कर इसको साफ करेंगे ना तो एकदम से चमचमा जाएगा। बहुत ही बढ़िया ये देखिए टिप है, बहुत ही बढ़िया तरीका है। आप कोलगेट से अपने घर के जो गंदे स्विच बोर्ड हैं बहुत ही आसानी से चुटकियों में साफ कर पाएंगे। ये देखिए कितना काला हो गया था, जैसे कभी गंदे हाथ होते हैं, जो बोर्ड हम ज़्यादा यूज करते हैं ना तो वो बहुत ही गंदा हो जाता है।
इस तरीके से आप कोलगेट से अपने घर के गंदे बोर्ड को साफ़ कर सकते हैं बहुत ही आसानी से, चुटकियों में साफ़ हो जाएगा। तो आप देख ही सकते हैं तो कितने अच्छे से चमचमा गया है। ये देखिए स्विच बोर्ड। तो बहुत ही बढ़िया ट्रिक है, आप फॉलो कर सकते हैं। तो I hope आज की सारी टिप्स एंड ट्रिक्स आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक शेयर कर लीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। आप मेरे चैनल पर रेसिपी वीडियो भी देख सकते हैं दोस्तों।